आज हम पढ़ रहे हैं लेस्न रिंकल्स जो उसका एक पेज हमने पहले ही पढ़ा है आज हम उसका जो दूसरा पीज है पेज नमर 68 वही पढ़ेंगे मैंने आपको पहले ही बताया है कि दिस इस एक्चोली ए डोगरी पएम डोगरी पएम में उसका नाम है जुरिया और इंगलिश में उसको नाम रखा गया है ईरिंकल्स डोगरी में ये लिखा लखी है ये पढ़ेम आरविंध निय और फिर उसकी जो ट्रा निसलेशन है वो मुख्किलात जीलती है अपने पच्चे को पालने के लिए दो जिए कुर्बानिय। हम ने जिक्र किया है जब उसकी शादी हो जाती है जब उसको अजनभी घर में ले लिया जाता है उसको सब कुछ चोड़ना पड़ता है और फिर एक अलग अजने भी घर में उसको जाना पड़ता है दुस्तरी कुर्बानी जब वो पच्चा अपने पेट में ले होती है और उस तरहन उसको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है now we will read the remaining part of this poem at page number 68 now the third wrinkle दो wrinkles का हमने जिकर किया है wrinkle actually means sacrifices or sufferings अब third wrinkle का जिकर है another wrinkle when I suckered from your breast the calmliness of your face जब मैं फिर पैदा हुआ जब मैंने दूद पिया और मेरे दूद पीने से आख की जो calmliness है जो attractiveness है जो खुबसूरती है वो खत्म हो गई है यह period भी बहुत मुश्किल होता है मां के लिए जब बच्चा बिल्कुल छोटा होता है एक दिन का और फिर दो डाई सालों के लिए वो दूद पीता है अपनी मां का और इस दवरान मां को बहुत सी ताकाली का सावना करना पड़ता है उसके रातों की नीद खराब हो जाती है उसको दिन पर बिल्कुल एक नाजुक चीज एक नाजुक बच्चे की परवनिश करने पड़ती है उसका रूना उसका खाना उसका बगई सब कुछ उसको बरदाशच करना पड़ता है यह एक तिसरी कुर्बानी है जो मां अपने लिए देती है now the fourth one, settle another wrinkle चाओठी कुर्बानी जो देती है मां अपने बच्चे के लिए when a girl took me away from you ये तो बहुत ही बड़ी कुर्बानी होती है इतनी कुर्बानी देकर वो अपने बेटे को जवान कर देती है अपने बेटे को पाल पुस्ती है लेकिन फिर एक अचनवी लड़की आती है वो उसके बेटे को अपनी मां से अलग करती है ये एक बहुत बड़ा सद्मा होता है मां के लिए जब वो बेटा उस लड़की के साथ जाता है अपनी मां को छोड़ देता है अपनी मां को जुदा कर देता है ये एक बहुत बड़ा सद्मा होता है मां के लिए यही कुर्बानिय, यही चार कुर्बानियों का जिकर है हाला कि बहुत से और कुर्बानिया है लेकिन चार कुर्बानियों का जिकर उस शायर ने किया है इस पॉइम में Now, My Mother यहां से टापिक बिल्कुल अलग होता है यह पहरे कुर्बानियों का जिकर करता है अब यह बिल्कल उसकी जो खुश्याँ है जो जो जवानी में वो जिस तरह खुश होती थी जब वो अनमारी लाइफ में जिस तरह खुश होती है वो खुश्याँ उसके लिए वापस लाना चाहता है यहां से यही मौजू होता है बिलकुल पुएम का माधा टेकिंग और आज मैं फिर खुसला करता हूं आज मैं अपना बिलकुल अपने आपको यह मजबूत बना देता हूं In my hand today, taking courage in my hand today, I am seeking I am seeking under the seeking of your wricklings I am seeking means I am finding, I am looking for the same girl, for the same young girl, for the same unmarried girl who was very happy before marriage I am looking for a girl who has concealed, who has been concealed under the folds, under the wrinkles of your seeking जो इन जुरियों के पीशे चुपी हुई है मैं उस लड़की को आज ढून लेना चाहता हूं मैं उस लड़की को आज वापस लाना चाहता हूं जो जिस दूर मैं आप बहुत खुश थी Mother, my mother, taking courage in my hands today, I am seeking under the seeking of your wrinkles a girl, concealer की, who was suppressor जिस पर जुलम किया गया, जिसको दबाया गया, जिसकी खुशियां चीन ली गई who celebrated raid festival जो unmarried life में raid festival मनाती थी actually this festival is celebrated in this Jumoo Dugan Jumoo Dugan में Dogra community जो है, वही यह celebrate करती है this festival उसमें actually they plant seedlings in colors जो gold colors होते है या pictures होते है, बरतन होते है उनहीं में वह seedlings रखते है, फिर वह फूटते है, they sprout after one month, after 15 or 20 days फिर उसको दर्या में बहादिया जाता है, दर्या में ले जाता है, वहाँ वो उनको immerse करते है, वहाँ वो खुद नहाते है यह एक festival है, Jumoo Dugan में मनाया जाता है, उसको raid festival कहते है, with fondness किस तरह खुशी में आप वो festival मनाती थी, किस तरह आप खुशी से उस festival में हिसा ले दी थी वो वे टो दे तवी, रिवर तवी, दिस अल्स आप दर्या जाती थी, तो इमर्स raid seedlings, जहाँ आप उन seedlings को, उन नए जो ये दरकत उखते थे उन भीजूं से, उनको आप बिलकुल दूबो देते थे उस दर्या के, दर्या तवी में, and paid during the Navratras, फिर वहाँ नहाती थे नवरात्रा के दियो, नवरात्रा एक्चिवली दिस आलसो एफेस्टिवल, नाइन रातूंका फेस्टिवल होता है, आटम में ये होता है, नवरातूंका, और लड़कियां उसमें बहुत से, बहुत से काम करते हैं, बहुत से पूजा होती है उस दवरान, इस नवरात्रा में, फुपलेड हप्सकॉच, ये एक गेम है, जो हम पथर से कहलते हैं, और उस जमीन पर पहले वो चकोर खाने बना देते हैं, उनहीं में उस पथर को पैरों से कहलते हैं, फिर वो उनको बिलकुल बहुत खानों में वो पथर जाते हैं पारों से, एक से लेकर दूसरे से लेकर तिसरे तक और उनकी लेज़घवर हो जाती है, तो हम एक ए खाना जीत लेते हैं. who played hopscotch, this is a game and the game of Peabless or Peabless जो छोटे छोटे पत्थेर है उनकी भी बहुत से गेमों होते है उन गेमों में भी आफने हिस्सा लिया है ये जो ये सिटेंजा है ये actually in this सिटेंजा the poet talks about her mother when she was young and the activities in which she took part जब वो छोटी थी जब वो शादी से पहली जब उसकी उमर छोटी थी तो वो कौन-कौन सी खेल खेलती थी वो कौन-कौन सी फेस्टोलस में हिस्सा लेती थी और वो कितनी खुश थी उस वक्त वो कोई sacrifice उसकी कोई problem नहीं थी वोई परेशानी उसकी नहीं थी I will bring you everything colors of red मैं वो खुशी आपके लिए वापस लाना चाहता हूँ I want to bring that happiness back the happiness of your unmarried life जब अब जवान थी पार्यू everything colors of red मैं वो उस फेस्टोल के जो colors होते है colorful जो pictures के रिद गिरिद वो बिलकुल वो gold circles मनाते है different colors के मैं वो colors आपके लिए वापस लाना चाहता हूँ tinsel for you or dupatta मैं आपके dupatta का वो जो lace जिसको हम कहते है जो चमकदार पटी होती है दुपटी के नीचे शिरूं पर वो आपके लिए लाना चाहता हूँ मैं आपके लिए अच्छे कपड़े लाना चाहता हूँ here it means now the last stanza at page number 69 colorful pebbles मैं आपके लिए रंग पर रंग के वो कंकर लाना चाहता हूँ जिन कंकरों से आप बहुत gamers खेलते थी from across the TV पूरे दर्या की तलाशी करके पूरे दर्या को बिल्कुल तलाश करके मैं आपके लिए अच्छे अच्छे पत्छलाना चाहता हूँ become that girl oh my mother become that girl for one day just for a day become that girl mother just for a day sirf एंग दिन के लिए आप ऐसी जवान लड़की बन जाओ ऐसी खुश जो खुशूं से बरी हुई हो ऐसी लड़की आप एंग दिन के लिए बन जाओ just for a day मैं आप के लिए तमाम खुश्या लाना चाहता हूँ जो आप ने मेरी कातिर जो कुर्बाने के हैं लड़की ने पहले आप जितना खूश्ती मैं आप को ऐसा ही खुश् दिखना चाहता हूँ this was a poem this is Wrinkles actually this is a dogari poem Juryain then it's translated from dogari language to English language by Shivnaath this is a poem about the sacrifices and sufferings of a mother for her children Inshallah, the textual questions are and the rest of the grammar we will do another lesson in the next lesson, in the next video Tell that goodbye